गुड मॉर्निंग व्यूअर्स, आज हम पढ़ेंगे animals written by Walt Whitman. Introduction to the poet. Walt Whitman was an American poet. Walt Whitman एक अमेरिकन पोएट थे, एसेइस्ट एंड जर्नलिस्ट, निबंधकार थे और वो पत्रकार थे। अ ह्यूमनिस्ट, एक मानववादी थे। He was a part of the transition, वो परिवर्तन का हिस्सा थे, बिटवीन ट्रांसेंडेंटलिज्म एंड रियलिज्म, आध्यात्मिकता और वास्तविकतावाद के बीच का। Incorporating both views in his works, अपनी कृतियों में इन्होंने इन दोनों को शामिल किया, यानी कि ट्रांसेंडेंटलिज्म और रियलिज्म को। Whitman is among the most influential poets, Whitman जो हैं सबसे प्रभावशाली कवियों में से एक हैं in the American canon, American मापदंड में। Often called the father of free verse, जिनको अक्सर फादर ऑफ फ्री वर्स कहा जाता है। Leaves of Grass, Song of Myself, O Captain My Captain are some of his famous works. ये उनकी कुछ मशहूर कृतियाँ हैं। He won the Golden Kite Award for picture book illustration, यानी कि उनको गोल्डन काइट अवार्ड मिला पिक्चर बुक इलस्ट्रेशन के लिए। Introduction to the poem. Animals is a poem where the poet admires. Animals एक ऐसी कविता है जिसमें कवि प्रशंसा करता है the animals, जानवरों की, फॉर बीइंग काम, क्योंकि वो शांत हैं, कंपोज्ड हैं, अपने आप में सिमटे हुए हैं, एंड सेल्फ सेटिस्फाइड, और वो आत्म संतुष्ट होते हैं, एंड कंट्रास्ट देयर क्वालिटीज़, और उनके गुणों की तुलना करता है with those of human beings, इंसानों के साथ। He finds the animals to be free from all greed, वो देखता है कि जो जानवर हैं वो हर तरह के लालच, अहंकार, चापलूसी से आज़ाद हैं, as well as more human, और उनके अंदर बहुत ज़्यादा इंसानी गुण हैं, देन ह्यूमन बीइंग्स, इंसानों के मुकाबले। He would prefer to shun the world, यानी कि जो कवि है वो ह्यूमन यानी कि मानव के संसार को त्यागने को तैयार है, एंड लिव विद animals, और जानवरों के साथ रहने के लिए वो तैयार है, यानी कि वो तरजीह देता है इस चीज़ को। The poem brings theme, the poem brings out a contrast between man and animals. ये जो पोएम है इंसान और जानवरों के बीच का जो भेद है वो हमें बताती है। In the good old days, पुराने अच्छे दिनों में मैन पजेस्ड गुड क्वालिटीज़, इंसानों में अच्छे गुण हुआ करते थे, which they shed with the passage of time, जिन गुणों को उन्होंने समय रहते छोड़ दिया। The animals still retain the virtues, लेकिन जो जानवर हैं वो अब भी ये गुण अपने अंदर समाये हुए हैं। That have been lost by human beings, जिन गुणों को इंसानों के द्वारा खो दिया गया था। Thus one would feel more at home with animals, इस तरह से एक व्यक्ति को बहुत ज़्यादा आसान लगता है, अच्छा लगता है विद animals, जानवरों के साथ रहना, rather than with human beings, बजाय के इंसानों के साथ। Animals lead a life free from greed, जो जानवर हैं वो अपनी ज़िंदगी ग्रीड, लालच, जेलसी, ईर्ष्या, ईगो एंड डिसकंटेंटमेंट, अहंकार और असंतुष्टि से आज़ाद होकर वो अपना जीवन व्यतीत करते हैं। Their world is marked by peace, equality and dis and contentment. उनका जो संसार है वो किन गुणों से चिन्हित है? शांति से, समानता से और संतुष्टि से चिन्हित है। Message. The poem seems to suggest that human beings have shed their noble virtues. ये पोएम हमें बताते हैं कि जो इंसान है उन्होंने अपने जो अच्छे गुण हैं उनको त्याग दिया, एंड वैल्यूज़, अपने मूल्यों को, and turn into uncivilized beasts, और वो एक असभ्य जानवरों में बदल गए। Whereas animals seem to exhibit qualities that behove behove human beings, जबकि जो जानवर हैं वो ऐसे गुण दर्शाते हैं, दिखाते हैं जो कि इंसानों को रिप्रेजेंट करते हैं, उनको इंसानों को दर्शाते हैं। If this is true, अगर ये सच है, it is better to live like animals, तो इससे अच्छा होगा कि जानवरों की तरह ही रहा जाए, देन ह्यूमन बींग्स, बजाय के इंसानों की तरह रहने से। Whose society is marred by hypocrisy, वो इंसान जिनकी जो, जिनका जो समाज है वो बर्बाद हो चुका है, किसके द्वारा? हिपोक्रेसी, दिखावे के द्वारा, लालच के द्वारा, अहंकार के द्वारा, हेट्रेड, नफरत के द्वारा, डिस्क्रिमिनेशन, पक्षपात एंड मटीरियलिज्म और भौतिकवादिता के द्वारा बर्बाद हो चुका है उनका संसार। The poet seems to give the message that human beings must try to rediscover. जो पोएट है वो ये संदेश देता है कि जो इंसान है उनको कोशिश करनी चाहिए कि दोबारा से एंड इम्बाइब द वर्चूज, वो अपने अंदर गुण दोबारा से पैदा करें, लेकर आएँ, which they have lost in the process of civilization, उन गुणों को जिनको उन्हें उन्होंने सभ्यता की तरक्की तरक्की के दौरान खो दिया था। They ought to return to a state of innocence, उनको दोबारा से अपनी मासूमियत वाली स्टेट में, दशा में आ जाना चाहिए। And learn to stay calm, और सीखना चाहिए कि किस तरह से टू स्टे काम, शांत रहें, एंड कंटेंटेड, और संतुष्ट रहें, विद सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी के साथ। They must also learn to stay away from the mania of owning things, उनको चीज़ों के इकट्ठे करने की जो सनक है उनसे भी दूर रहना चाहिए। Summary, the poet is such a staunch admirer of animals, यानी कि जो पोएट है वो इतना पक्का प्रशंसक है जानवरों का, that he can go on observing them, कि वो उनको निहार सकता है फॉर आवर्स टुगेदर, यानी कि घंटों तक जो कवि है जानवरों को निहार सकता है। He finds them to be so calm, वो उनको बहुत ज़्यादा शांत पाता है, एंड कंपोज्ड, अपने आप में सिमटा हुआ पाता है, that he longs to turn into an animal, कि उसकी इच्छा होती है कि मैं भी जानवरों में बदल जाऊँ, in order to live in their midst, ताकि मैं उनके बीच में रहूँ। He admires the animals sense of self content contentment, वो प्रशंसा करता है जानवरों की कि किस तरह से उनके अंदर आत्मसंतुष्टि की भावना है। For they have no grudges, क्योंकि उनके अंदर कोई शिकायत नहीं है, कोई हीन भावना, कोई द्वेष नहीं है। And are never heard complaining, उनको कभी शिकायत करते हुए नहीं सुना अबाउट their circumstances, उनके हालातों के बारे में, यानी कि कभी हमने जानवरों को उनके हालातों के बारे में शिकायतें करते नहीं सुना। They have a clear conscience, उनकी, उनका जो मन है वो साफ होता है। And they suffer no sense of guilt, और ना ही वो किसी दोष की भावना से पीड़ित होते हैं। For the concept of what is right and what is wrong does not exist in their world, क्योंकि जो अच्छे या बुरे होने की धारणा है उनके संसार में वो नहीं होती। हैविंग नो हिपोक्रेसी, अब क्योंकि उनके पास दिखा दिखावा नहीं होता। They do not discuss their duty to God, वो अपने परमात्मा के प्रति जो कर्तव्य हैं वो उनके बारे में बात नहीं करते। They neither have any trace of discontentment, ना ही उनके अंदर कोई असंतुष्टि की कोई निशानी होती है। Nor do they have any craze, ना ही उनमें पागलपन होता है फॉर अमासिंग मटेरियल पोजीशन, यानी कि भौतिक चीज़ों को इकट्ठा करने का उनका पागलपन कभी नहीं होता। The animal world is so full of equality, जो जानवर संसार है वो इतने ज़्यादा उसके अंदर समानता है। And so free from superstition, और वो वहम भरम से इतना ज़्यादा आज़ाद है, एंड डोगमा और सिद्धांतों से इतना आज़ाद है, that none of them kneels to the other, कि उनमें से कोई भी एक दूसरे के सामने नहीं झुकता। No one is considered to be superior और superior to the other, nor is any nor is anyone unhappy, ना ही कोई एक दूसरे से बड़ा है और ना ही कोई नाखुश है, ड्यू टू सोशल ऑपरेशन, सामाजिक उत्पीड़न की वजह से। ठीक है, for such an operation simply does not exist, क्योंकि इस तरह का सामाजिक उत्पीड़न उनकी सोसाइटी में, उनके समाज में नहीं होता। As it does in the human society, जैसा कि ये मानवीय समाज में होता है। Animals maintain and enjoy relationships.
यानी कि जो जानवर हैं वो बनाकर रखते हैं और उनका आनंद लेते हैं। किसका? अपने संबंधों का, ऑफ म्यूचुअल रिस्पेक्ट, एक दूसरे के प्रति सम्मान का, एंड इक्वालिटी और समानता का, which is some something that the poet greatly admires, जिसकी जो पोएट है सबसे ज़्यादा प्रशंसा करता है। किसकी प्रशंसा करता है? कि जानवरों में आपस में एक दूसरे के लिए रिस्पेक्ट है, इज्जत है और समानता है। Animals possess some noble traits that once belong to human beings, यानी कि जो जानवर हैं उनके पास ऐसे गुण हैं जो कि कभी इंसानों के पास हुआ करते थे। The poet wonders, poet हैरान होता है, सोचता है, whether animals have picked up those qualities, कि किस तरह से जानवरों ने वो गुण जो है वो अपना लिए हैं, that have been negligently shed by man, जिन गुणों को लापरवाही से इंसानों के द्वारा छोड़ दिया गया over the passage of time, समय के बीतने के साथ। Difficult words, प्लेसिड मतलब शांत, काम, वाइन मतलब शिकायत करना, रो रो कर, मानिया पागलपन, नील घुटने टेकना, टू फॉल ऑन नीज, टोकन निशानियाँ। यहाँ पर टोकन का मतलब है जैसे सेल्फलेसनेस, ठीक है ना, इस तरह से। इविंस एक्सप्रेस यानी कि टू शो, वाइन का मतलब शिकायत करना, अटर्ड इन अ प्लेंटिव यानी कि रो रो कर शिकायत करना, स्वेट यानी कि पैनिक यानी कि दुखी होना, डिमेंटेड गो क्रेजी यानी कि बावलापन, क्रेजीपन। अब हम पढ़ते हैं poem animals. I think I could turn and live with animals, मैं सोचता हूँ कि मैं जानवरों में बदल जाऊँ, एंड लिव विद animals, ठीक है, और मैं जानवरों के साथ रहूँ। They are so placid, वो इतने शांत हैं, एंड सेल्फ कंटेन, वो अपने आप में मस्त रहते हैं, यानी कि वो अपने आप में सिमटे हुए हैं। ओके, इसका मतलब जो कवि है वो ये चाहता है कि वो मानवीय संसार से अलग होकर जानवरों के संसार में चला जाए और वहाँ पर रहने लगे। I stand and look at them, मैं खड़ा रहकर उनकी तरफ देखता हूँ, लॉन्ग एंड लॉन्ग, काफ़ी लंबे समय तक, यानी कि जो पोएट है खड़ा होकर काफ़ी लंबे समय तक उन जानवरों की तरफ देखता रहता है। They do not sweat and whine, ये जो जानवर हैं वो दुखी नहीं होते और ना ही वो कराहते हैं। कराहते मतलब रो रो कर शिकायत करते हैं। अबाउट देयर कंडीशन, अपने हालातों की, हालातों के लिए, यानी कि जो जानवर हैं वो कभी भी अपने हालातों के लिए शिकायतें नहीं करते, ना ही वो कभी दुखी होते हैं। They do not lie awake in the dark, वो नहीं जागते अंधेरे में। And weep for their sin, और ना ही वो अपने पापों के लिए रोते हैं।
They do not lie, इसका मतलब क्या है, वो रात के अंधेरों में नहीं जागते और अपने पापों को प्रायश्चित के लिए नहीं रोते। They do not make me sick, वो मुझे दुखी नहीं करते। Discussing their duty to God, कैसे अपने कर्तव्यों के अप, गॉड के प्रति यानी कि परमात्मा के प्रति अपने कर्तव्यों के बारे में बातें करके वो मुझे दुखी नहीं करते। तो एक बार इसका मतलब क्या हुआ, जो पोइट कहता है कि मैं सोचता हूँ कि काश मैं मुड़ सकता और जानवरों के साथ रह सकता। वे बहुत शांत और अपने आप में मस्त रहने वाले होते हैं और मैं खड़ा होकर उनको बहुत लंबे समय तक देखता रहता हूँ। वो अपनी स्थिति के बारे में ना तो दुखी होते हैं ना ही कराहते हैं। वो रातों को जागकर अपने किए गए पापों के लिए ना ही रोते हैं। वे भगवान के प्रति अपने कर्तव्य के बारे में बातें करके और वस्तुओं को अपनाने की सनक के कारण मुझे दुखी नहीं करते। Okay, not one is dissatisfied, कोई भी नाखुश नहीं है, कोई भी असंतुष्ट नहीं है। डिससेटिस्फाइड मतलब असंतुष्ट नहीं है। Not one is demented with, ना ही कोई पागल है। विद मानिया, सनक से, ऑफ ओनिंग थिंग्स, चीज़ों को लेने, चीज़ों को इकट्ठा करने की जो सनक है उससे वो कोई भी पागल नहीं है। Not one kneels to another, कोई भी दूसरों के आगे घुटने नहीं टेकता, नहीं झुकता। नोट टू हिज काइंड, ना ही अपने जैसों के प्रति वो झुकता है। That lived thousands of years ago, जो कि हज़ारों साल पहले रहे। Not one is respectable, जानवरों के संसार, संसार में कोई भी सम्मानीय नहीं है। और अनहैप्पी, और ना ही कोई नाखुश है। ओवर द होल अर्थ, इस पूरी दुनिया में। So they show their relations to me, इसलिए वो क्या करते हैं, वो अपना संबंध मुझमें, मुझसे बताते हैं। एंड आई एक्सेप्ट देम, और मैं उनको स्वीकार करता हूँ। They bring me token of myself, वो मुझे मेरे, मेरी निशानियाँ ला कर देते हैं। यानी कि टोकन कौन से, जैसे इंसानी गुण जो पहले हुआ करते थे, जैसे ईमानदारी, ठीक है ना, भाईचारा, मासूमियत, इस तरह के जो गुण हैं वो मुझे ला कर देते हैं। दे इवेंट्स, वो दर्शाते हैं, वो दिखाते हैं। देम प्लेनली, बड़े साधारण रूप से, इन देयर पोजेशंस, यानी कि उनके अपने अधिकार में, यानी कि जो गुण हैं जो इंसान के, इंसान, इंसान में हुआ करते थे, वही गुण अब वो जानवरों में हैं, ठीक है ना, यानी कि वही गुणों के अब वो खुद मालिक हैं। कौन? जानवर। I wonder, मैं सोचता हूँ, where they get those token, कि वो, वो निशानियाँ कहाँ से लेकर आए, यानी कि जानवर के अंदर इतने अच्छे गुण ये कहाँ से पैदा हुए।
Did I pass that way huge times ago, क्या मैं उस रास्ते से लंबे समय पहले कभी गुजरा था? एंड नेग्लिजेंटली ड्रॉप देम, और मैंने लापरवाही से उन गुणों को त्याग दिया था, उन टोकन्स को, उन निशानियों को त्याग दिया था। Okay, literary device, rhyme scheme. The poem is written in free verse, जो पोएम है फ्री वर्स में लिखी गई है। So there is no rhyme scheme, इसकी कोई राइम स्कीम नहीं है। Alliteration, alliteration is the repetition of consonant sounds, ठीक है, रेपिटेशन होती है ये। जैसे for example I stand and look at them long and long, देखो लो साउंड है, lock, long, long, okay, this is called alliteration. Wonder, I wonder, वो sound, where, वो sound, okay, they get those, the sound and the sound, that is called alliterations. Repetition, I stand and look at them long and long, means long and long, it is repeated, long is repeated. Metaphor, it is used to make a comparison between two things, okay, तुलना के लिए हम इसको यूज़ करते हैं, that aren't alike but do have something in common, जो एक समान नहीं होते लेकिन उनमें कोई ना कोई चीज़ समान होती है। For example they bring me tokens of myself, वो मुझे मेरी निशानियाँ लाकर देते हैं। अब इसका मतलब क्या है? Here the word tokens has been used metaphorically for human qualities, यहाँ पर टोकन्स को इंसानी गुणों के लिए यूज़ किया गया है, जैसे कि इनोसेंस, मासूमियत, ऑनेस्टी, ईमानदारी एंड कंटेनमेंट और संतुष्टि। But the comparison is indirect without the words of comparison, लेकिन बिना शब्दों का इस्तेमाल किए इसको मेटाफर के रूप पर, रूप में पोएट ने इस्तेमाल किया है। स्वेट एंड वाइन यानी कि शिकायत करना, ठीक है ना, दुखी होना, कराना। Sweat and whine refer to the cries and complaint of human beings, ठीक है, हालाँकि उसने लिखा तो जानवरों के लिए है, लेकिन इनडायरेक्टली वो क्या है, इंसान कंप्लेंट करते हैं, ठीक है ना, दुखी होते हैं, कंप्लेंट करते हैं, ये इंसानों का गुण है। अनेफ्रा, अनेफ्रा क्या होता है? Repetition of phrase, clause, sentence in the beginning of lines, यानी कि कविता के शुरू में जो लाइंस बार बार रिपीट होती हैं उनको हम एनेफ्रा बोलते हैं। For example they do not, ये तीन बार रिपीट हुई है, they do not, they do not, they do not, okay, इसको बोलते हैं अनेफ्रा। इसी तरह से ये एनेफ्रिक एक्सप्रेशन है, नॉट वन, नॉट वन, ये दो बार रिपीट हुआ है, इसे हम एनेफ्रा बोलते हैं। पन।
I stand and look at them long and long. अब देखो पन क्या होता है। The word long that has been used twice has been punned upon. ये जो वर्ड है ना लॉन्ग, ये दो बार जो यूज़ हुआ है, इसके ऊपर पन है। कैसे? The poet means that he stands and looks at the animals for long, यानी कि लॉन्ग का मतलब है जो पोएट है लंबे समय तक जानवरों को देखता रहता है, एक मतलब। And he longs to be one with them, और दूसरा मतलब लॉन्ग का, लॉन्ग का क्या है, इच्छा करता है कि वो इच्छा करता है वो जानवरों के साथ रहे। ठीक है। Now textual questions. Notice the use of word turn in the first line, यानी कि जो पहली लाइन में जो वर्ड है टर्न, इसको नोटिस करो। I think I could turn and live with animals, what is the poet turning from, यानी कि मैं सोचता हूँ कि मैं, मैं बदल जाऊँ किसमें, जानवरों के संसार में। आप टर्निंग से क्या समझते हैं, यानी कि बदल जाने से क्या मतलब समझते हैं। The poet is turning away from human world, यानी कि जो पोएट है वो मानवीय संसार से परे होकर, अलग होकर, that is marred by materialism, मानवों, मान, मानव, मानवों का संसार जो कि बर्बाद हो चुका है भौतिकतावाद की वजह से, ठीक है, उस संसार से अलग होकर टू द एनिमल वर्ल्ड, वो जानवरों के संसार के प्रति जा, के प्रति बदल जाना चाहता है, उस संसार में चले जाना चाहता है। इनफैक्ट असल में he is turning away from the world of falsehood, असल में वो झूठे संसार से अलग होना चाहता है, हिपोक्रेसी दिखावे वाले, एंड ग्रीड और लालची संसार से अलग होना चाहता है, to the world of truth, और ऐसे संसार में जहाँ पर सच्चाई हो, ईमानदारी हो, सेल्फलेसनेस यानी कि निस्वार्थवाद हो, और कंटेंटमेंट और संतुष्टि हो, वो इस तरह से के संसार में चले जाना चाहता है जो कि जानवरों का संसार है। According to the poet the qualities once considered to be human, poet के अनुसार जो गुण थे जो कि इंसानी गुण समझे जाते थे, are no longer found in human beings, अब वो गुण इंसानों में नहीं पाए जाते। They have been acquired by animals, इन गुणों को जानवरों के द्वारा अपना लिया गया है। Therefore he turns to the animal world, इसलिए वो जानवरों के संसार के प्रति चले जाना चाहता है, यानी कि उनके संसार में चले जाना चाहता है। And wants to live in their company, और वो उनके, उनकी कंपनी में, ठीक है, उनकी संगत में वो रहना चाहता है। Mention three things that human beings do and animals don't, यानी कि तीन चीज़ें बताइए जो इंसान करते हैं लेकिन जानवर नहीं करते। Human beings bow to their ancestors, जो इंसान है वो अपने पूर्वजों के आगे झुकते हैं। But among the animals a sense of equality prevails, यानी कि जबकि जो जानवरों का जो संसार है उन, उनमें एक समानता पाई जाती है, समानता का गुण है, समानता की भावना। Human beings shed tears of remorse for their sins, जो इंसान हैं वो अपने किए गए पापों के लिए आँसू बहाते हैं, पछतावा करते हैं। But animals are without any feeling of guilt, यानी कि जो जानवर होते हैं उनमें दोष की कोई भावना नहीं होती। And they are self satisfied, और वो आत्म संतुष्ट होते हैं। Human beings run madly after materialistic possessions, जो इंसान है वो भौतिकतावाद की तरफ भागते हैं, उसके पीछे भागते हैं। Which animals do not do, यानी कि लेकिन जो जानवर है वो ऐसा नहीं करते। Also humans keep grumbling about their conditions, जो इंसान है वो अपने हालातों के बारे में रोते रहते हैं, कंप्लेंट करते रहते हैं। बट animals डू नॉट, लेकिन जानवर जो है ऐसा नहीं करते। Do do humans kneel to other humans who lived thousands of years ago, क्या जो इंसान है वो दूसरे इंसानों के प्रति झुकते हैं जो हज़ारों साल पहले रहा करते थे? सपोर्ट योर आंसर, अपने आंसर को सपोर्ट करो। Human beings do kneel to their ancestors, जो इंसान है वो अपने पूर्वजों के सामने घुटने टेकते हैं। They raise them to the level of saints, वो उनको संत बना लेते हैं। एंड वर्शिप देयर इमेजेस, और उनकी इमेजेस की उनकी पूजा करते हैं, उनकी फ़ोटो बनाकर उनकी उनके पत्थर में उनको चेंज कर कर उनकी मूर्तियों की वो पूजा करते हैं। What are the tokens that the poet says he may have dropped long ago, यानी कौन सी निशानियों के बारे में पोइट बात करता है जिसको इंसानों में लंबे समय पहले खो दिया। And which the animals have kept for them, और जो कि जानवरों के द्वारा अपना लिए गए। कंटेंटमेंट, संतुष्टि, पीस ऑफ माइंड, मन की शांति, इनोसेंस, मासूमियत, क्लियर हार्टेडनेस, साफ मन, ऑनेस्टी, ईमानदारी, लॉयल्टी, वफादारी एंड ब्रदरहुड, भाईचारा are some of the virtues, ये कुछ ऐसे गुण हैं that have disappeared from among human being, जो कि आजकल इंसानों से ख़त्म हो चुके हैं, इंसानों की ज़िंदगी से ख़त्म हो चुके हैं। But animals have acquired and retained them, लेकिन जो जानवर हैं उन्होंने इस इन गुणों को अपना लिया है और संभाल कर रखा है। We have given up basic aspects of our nature, हमने मूल अपने अपने नेचर का मूल जो पहलू है वो त्याग दिया है एज ह्यूमन बींग्स, इंसान होने के नाते। But animals have developed these virtues, लेकिन जो जानवर हैं उन्होंने इन गुणों को विकसित किया है। Thank you so much, have a nice time, like, share and subscribe.